हेलो अब्रिवन वेल्किम टू रादिया क्लासस तो बैसिकली अब हम ना यूट्यूब चैनल शुरू करने जा रहे हैं जिसके तो हम आपको डिफरेंट टाइप ऑफ लेक्चर्स की जो वीडियोज है वो अपलोड करेंगे दिरे दिरे और पहला लेक्चर है हमारा पास सक्से सक्सेशाइव गरा सेकिंद ताइम पिर फिर थर्ड टाइम अब यहां पर सक्सेशिव डिफरेंटिशन में हमें अन नंबर अफ टाइम से रेरिवाटिव करन थे निंप करना है तो देखो क्या था अभी तैं हमने पड़ा था अभी यह क्या था द्ध धी ट्वर्ट के लिए क्या हो जएगा तो successive differentiation के questions को attempt करने के लिए सबसे पहले हमार को general rules बना ले पड़ेंगे general जो standard results है उनका use करना पड़ेगा तो first result है y is equal to x raised to power m के लिए जो derivative होता हो क्या होता है power आगे आजाएगी और power क्या हो जएगा एक से कम हो जाएगी power is reduced by one तो फिर से power आगे आगे और power x से reduce हो जाएगी power आगे power x से reduce हो जाएगी एक एक कम करते जाना है third derivative के लिए 3 आगे second derivative के लिए x की power m minus 2 हो जाएगी तो ऐसी nth derivative के लिए x की power m minus n हो जाएगी क्योंकि थर्ट था थो 3 आया था nth के लिए n आयागा mth derivative के लिए m आये बाऊएगा ठीक है तो थर्ड derivative के लिए m-2 था 2 तग रुगया था और यहाँ पर nth derivative के लिए सेगंड के लिए क्या आयेगा first nth के लिए क्या आजएगा n-1 क्योंकि 3rd के लिए 2 था मितलब 1 से कम था nth के लिए n-1, mth के लिए m-1 तो इस term को solve करें तो 1 बज़ेगी इसे पिसले लिए term 2 होगी, इसे पिसले लिए term 3 होगी और m-m means 0, anything raised to power 0 is 1 तो m, m-1, m-2 up to 3 to 1, this is m factorial तो result क्या था, mth derivative of x raised to power m is m factorial पहला result है, note कर लो इसको second, ax plus b की power m, first derivative power आगया आएगी और power x से कम होजएगी, फिर chain rule के according इस अंदर वाले का derivative करना है, अंदर वाले का derivative ax का derivative A, और b का derivative क्या होगा, 0 फिर second derivative के लिए फिर power आगया, power x से कम होगी फिर इसका derivative होगा, A, A से क्या बन जाएगा, A square third derivative के लिए A cube power आगया आएगी, और power x से क्या होजएगी, कम यान से लेकिना result में क्या था, third derivative के लिए A की power 3 second के लिए 2, तो mth के लिए क्या होगी, A raised to power m क्या रहा है, third derivative के लिए m minus 3, second के लिए m minus 2 तो mth के लिए m minus m, क्या रहा है, third derivative के लिए m minus 2 तक रुखा, second के लिए m minus 1 तक, एक कम तक रुख रहा है, third है तो 2, second है तो first, mth है तो m minus 1 होगा, तो इसको solve करोगा, तो answer क्या आजएगा, 1, इसे पिसली term, 2, इसे पिसली term क्या होगी, 3, तो mth derivative में देखो, this is m factorial, यह जो हमार पस यहां से लेके, यहां तक बनेगा, यह हमार पस क्या होगा, m factorial, और a raised to power m आजएगा, यहां पर, mth derivative of a x plus b की power m is m factorial into a raised to power m, third function, y is equal to 1 upon a x plus b, it means a x plus b की power minus 1, minus 1 आगया आएगी, power कितनी होजेगी, minus 2, अंदर वले का derivative a raised to power 1, फिर minus 2 आगया आएगा, a x plus b, इसकी power minus 3, और कितना होजेगा, a raised to power 2 होजेगा, फिर क्योंकि इसका derivative फिर से multiply करना बढ़ेगा, फिर power आगया, पावर आगया आएगी, power x से reduce ह minus 3 से minus 4 होगी, और फिर अंदर वले का derivative a cube होजेगा, ये third derivative तक कर लिया हमने, अब nth derivative करते है, nth derivative के लिए minus 1 की power n, ये किसलिए आया, आगया निचे discuss करते है, तो अब 1, 2, 3, third derivative में 3 तक, nth derivative में कहां तक आएगा, n तक, फिर a x plus b की power 3 थी तो minus 4, एक ज्यादा आ रही है, त 3 थी तो minus 4, 2 थी तो minus 3, n थी तो n plus 1 आएगा with a negative sign, ऐसी second derivative में 1 का square, third derivative में 1 का cube, nth derivative में 1 की power कितने आएगी, n, और अब देखते हैं, ये minus 1 की power n की वाई, देखिए, अब first था, तो negative आ रहा था, second था, do negative means positive होगा, third था, 3 negative means हमार पास क्या होगा, फर negative, मतलब even वला derivative है, वो n लिखने पड़ेगी, क्योंकि अगर देखें, even number 2, minus 1 की power 2, it means positive, तो even वला क्या होगा, positive, और odd में minus 1 की power 1, तो ये क्या होगी, negative, तो वो odd वला क्या था, negative, तो आपका nth derivative क्या बना, minus 1 की power n, और ये इसके लिए n factorial, negative power थी नीच से आगे positive, और a raised to power n, this is the nth derivative of 1 upon ax plus b, third result होग of log of ax plus b, means y is equal to log of ax plus b, अब log का derivative कैसे होता था, first derivative log इसको क्या होता था, denominator में ले जाता था, one upon ax plus b, फिर इसका derivative chain rule से कितना हो गया, a, ठीक है, अचा है, यहासे ax plus b की power कितनी है, one, second derivative करोगे, negative में power चली जाएगी उपर, और ये power क्या हो जाएगी, x से increase लगाती है, ये general result होत फिर इसे third derivative two power है, negative में उपर जाएगी, power 1 increase हो जाएगी, ax plus b का derivative three, फिर three power थी negative में उपर, power 1 increase, a cube से क्या हो गया, a4, यहां से देखना, third, one, two, fourth के लिए one, two, three, मतलब एक कम तक रोकना हमने, nth के लिए n minus one तक रोकेंगे, इसलिए कि इसका हो गया n minus one का factorial, अब यहां से result क् देखो, first वाला positive था, second वाला negative, third वाला, फिर negative positive, क्योंकि दो negative है तो क्या हो जेगा positive, fourth वाला फिर negative हो गया, अगर ऐसा होता है, आपका जो even है, वो negative आता है, और odd के आता है, positive, तो आपको क्या लिखना है, minus one की power n minus one, जैसे यहां पे लिखा था न, उल्टा हो गया, यहां से minus one factorial, minus one की power n minus one, a raise to power n, और a x plus b की power n, clear है, fifth one, nth derivative of a raise to power mx, अब हमने यह derivative प्रढ़ा हुए, derivative of a raise to power x is a raise to power x log e, logarithm function, तो a raise to power x, mx का derivative, first derivative a raise to power mx, और इसके लिए के आगे log e, और mx का derivative क्या होगा, m, अगर हम second derivative करें, this is a constant, it will remain as it is, एक बार दो, a raise to power mx का फिर से करेंगे, a raise to power mx log e, फिर से आजएगा, square हो गया, और mx का derivative फिर से होगा, वो क्या होगा, m square, third derivative में a raise to power mx फिर से log e आएगा cube होजएगा, और m का भी क्या होजएगा, cube क्योंकि mx का derivative फिर से होगा, फिर से अब nth derivative बात करतें, a raise to power mx, third derivative था three, second derivative के लिए two, और nth derivative के लिए n, और nth derivative के लिए m की power भी क्या होजएगी, n, तो nth derivative of a raise to power mx, is a raise to power mx, log a की power n, m raise to power n, sixth function y is equal to sin a x plus b, sin का derivative cos फिर ax plus b का derivative क्या हो जागा अब फिर cos का derivative करा a will remain as it is this is a constant cos को sin में change करने के लिए this is an angle sin 90 plus theta will become cos theta तो फिर से हमने इसका दुबारा derivative करा a is a constant will remain as it is sin का derivative क्या हो जागा cos और this angle will remain as it is इसका derivative फिर a multiply कर दिया तो ये a square बन गया and cos ax plus b plus pi by 2 अब ये cos of theta हो गया अब sin 90 plus this theta sin 90 plus theta is cos theta sin में change कर लिए क्योंकि मारा overall function क्या था sin तो क्या बन गया a square sin ax plus b pi by 2 plus pi by 2 it will become 2 pi by 2 फिर derivative करते है a square will remain as it is और फिर sin का derivative क्या होगा cos this function will remain as it is इसका derivative फिर क्या हो गया a a cube बन गया sin में change करने के लिए pi by 2 फिर add कर दिया and result क्या बन गया 3 pi by 2 third derivative के लिए a cube sin ax plus b 3 pi by 2 second derivative के लिए a square sin ax plus b 2 pi by 2 तो nth के लिए क्या होगा a raise to power n sin ax plus b 3 pi by 2 था third के लिए second के लिए 2 pi by 2 तो इसके लिए क्या होजएगा n pi by 2 ठीक है यसी अगर हम cos का derivative करने जाए cos ax plus b तो इसका result क्या होगा a raise to power n जो x का coefficient है cos ax plus b n pi by 2 ठीक है फिर y is equal to 8th function y is equal to e raise to power ax sin bx plus c तो क्या होगा y1 a derivative करने के लिए आपको product rule लगाना पड़ेगा e raise to power ax ax का derivative a this will remain as it is first का derivative करा second answer is रखा फिर first question is रखें second का derivative sin bx plus c का derivative क्या होगा cos bx plus c bx plus c का derivative क्या होगा b ठीक है common आगया e raise to power ax क्या बचा a sin bx plus c b cos bx plus c तो जो sin के साथ वले उसको r cos alpha sin के साथ वले को cos और जो cos के साथ वले r sin alpha ऐसा तब करते है जब function में sin हो अगर यहाँ पे cos होता तब क्या करना था a को cos sin के साथ वले को sin और cos के साथ वले को cos sin के लिए alternate सेलेंगे और cos के लिए same करना होगा स्केरिंग और एडिंग दिस equation this is equation 1 and equation 2 r square is equal to a square plus b square r के value क्या होगी under root of a square plus b square divide करेंगे tan alpha is equal to b by a alpha is equal to tan inverse b by a तो सारी values पुट कर दी अब यहाँ से हमने क्या करा a की value क्या थी r cos alpha b की value क्या थी r sin alpha r common आ गया cos alpha sin bx plus c sin alpha cos bx plus c it means sin a cos b plus cos a sin b sin a plus b का formula बने गया फिर इस r की value पुट करते है first derivative है r e raised to power a x sin bx plus c plus alpha अब bx plus c में क्या add हुआ alpha e raised to power a x के साथ क्या हुआ r अगर second derivative हुथता r square हुथता और alpha की जगा क्या आता 2 alpha third derivative में r cube और alpha की जगा 2 alpha की जगा 3 alpha nth derivative में r raised to power n और हमारे पास third derivative के लिए 3 alpha था nth derivative के लिए n alpha होगा values put करते है now r की value a square plus b square का under root under root means power 1 by 2 तो nth derivative के लिए क्या होज़ेगा a square plus b square इसकी power n by 2 e raised to power a x और alpha की value के आँ हमारे पस tan inverse b by a तो result is n tan inverse b by a तो ये nth derivative का result a square plus b square इसकी power n by 2 e raised to power a x sin bx plus c plus n tan inverse b by a ये मारे पस nth derivative का result होगा अब हमारे पस एक last function ना 9th y is equal to e raised to power a x cos of a x plus b bx plus c इसका जो nth derivative होगा same result a square plus b square इसकी power n by 2 तो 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 है और e raised to power a x cos of bx plus c plus n tan inverse b by a ये result बन सेगा ठीक है ये सारे general rules होगे मारे पस जो successive differentiation के लिए next lecture में हम इसके questions करेंगे इन general results का use करके अले एक general results लिखेंगे एक छोड़ा सा step बनाएंगे फिर इंगे questions करेंगे ठीक है for next video subscribe our channel and press the bell icon for the notification कीस